आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा आईए जानते हैं आज का राशीफल सप्तिमी देथी आरंब हो जाएगी नक्षत आज भढ़नी रहेगा दिन के दो बज कर 41 मेर तक दुबंद किर्टिका नक्षत आरंब हो जाएगा वत्योहर में आज हल सष्ठी का वुरत रहने वाला है जिसे ललही सष्ठी भी कहा जाता है मित्रों का आपको आज का पंचांग और भी विस्थार जानना है एक एक मोर्तोगा में जानना है तो डिस्क्रिप्शन में आज के धर्मशिक्षा पंचांग का लिंक दिया हुआ है और लकी नम्मर क्या रहेगा रासी का नुसार तो वीडियो में हमारे साथ अंतग में रिए ताकि आपको संपून रासीपल की जानकारी हो पाए रासीपल का वीडियो पसंद आए जानकारी अच्छी लगे तेसे लाइक करें साथी कमिट बक्स में जै मतादी जोग लिखें वीत्रों आज के 12 रासीपल आपको बताना आराम करों उससे पहले आईए हम सभी मिलकर एक नजर डालें आज के गरहों की स्तेथी पर क्योंकि गरहों की स्तेथी पर ही पूरा रासीपल निर्भर करता है मेस रासी में चंदरमा आज 12 हुए स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुर्प आज के दिन आप अपने कैरियर में बदलाव करने का विचार कर सकते हैं आज का बनाया हुआ योजना आपको आने वाई दिनों में सफलता की प्राप्ति करवा सकता है जुआ तक मकान या भूमी खहिदने का प्रियास कर रहे हैं उनकी खोज पूरी हो सकती है आज पूरे दिन आप अपने पारिवारी काम में व्यास्त भी रह सकते हैं धार्मी कारी और पूजा पार्ट में भी आपका मल लगेगा कुछ समय का उपयोग आप पूजा पार्ट के लिए भी कर सकते हैं आज आपको मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा व्यापार और धन की बात करें तो कहीं पैसे निवेस करते समय आज की दिन थोड़ी साधानी बरतने की आपको जोड़ रहत है तो कहीं भी निवेस करना हो तो नियोजित धंग सही करें बरे बुजर्गों के सलाह के बाद ही करें आज किन खर्चों में आपकी बढ़ोतरी हो सकती है जमा किये हुए पैसों में कमी भी आ सकती है लेकिन आई के सुरोतों में बढ़ोतरी संभव है विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज करें अच्छा रहने वाला है विद्यार्थी करन अपने बीते हुए समय में जितना भी मेहनत किये होंगे उसका फ़ल उनको अब मिल सकता है स्वास्थ की बात करें आज आपका स्वास्थ अच्छा रहने वाला है लेकिन आप अपने माता के स्वास्थ का ध्यान रखें क्योंकि जहां तक मैं देख पा रहा हूँ उनका स्वास्थित और डगमगा सकता है तो उनका ध्यान रखने की अवेश सकता है प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आज किन मध्यम रहेगा जीवन साथी के साथ कुछ हलकी नोग जोग हो सकती है लेकिन बाद में सब कुछ सामानने भी हो जाएगा आज किन चावल अपने खाते बतार्थ में सामिल करेंगे आप तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग पीला रंग लकी नमबर दो रहने वाला है बात करेंगे वरिसरासी की वरिसरासी मचंदरमा 11 वे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप परिवार में लाराई जहरे का माहौल बन सकता है तो आपस में सामंजस से बना के रखें मित्रों का भरपूर सहयोग आपको मिलेगा आज आप अपने मन की बात किसी से सेर्व ना करें आज हो सकता आपकी गत्विदियों पर कोई और भी नजर रख रहा हो तो साबधान रहें अपनी हर रोज की आदतों से भी बचें माता पिता का अपको भरपूर सहयोग भी प्राप्त होगा व्यापार उधन की बात के नोकरी करने वाई लोगों के लिए आज के दिन सामानने रहने वाले व्यापारियों को व्यापार में लाब मिलेगा आपका आर्थिक बजट आर्थर डगमगा सकता है तो अपने खर्चों पे नियंतन रखें आज आपके खर्चे ज़्यादा हो सकते हैं विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगेगा जो विद्यार्थी महनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ती भी जरूर होगी स्वास्त की बात के स्वास्त के दिश्टी से आज के आपके लिए बढ़िया रहने वाला है सुबह सुबह अंकूरी तनाज खाएं इससे आपका पेट साप रहेगा और आप स्वास्त भी रहेंगे प्रेम समंद की बात के प्रेम समंदों के लिए आज के निमिला दला रहेगा जीवन साथी से कुछ वादिवाद हो सकते हैं तो आज के न थोड़ा समल कर बोलें मधुरवानी बोलें विवादों से बचें आज के चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग रहने वाला पीला रंग लखी नंबर रहेगा 1 बात केंगे मिथान रासी की मिथान रासी मिचेंद्रमां 10 वे स्था में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आपकी रहन सहन की स्थिति में सुधार आ सकता है, कुछ समाजी कारी करने का आउसा भी आपको प्राप्त हो सकता है। साथी खर्च भी आपके बढ़ेंगे, आपके बचाएवे पैसों में कमी आज आ सकती है। समन्द बहतर होंगे। आज के इन गेहुं से बनीवी चीए खाएँगे तापके लिए सुब रहेगा। आपके लिए आज का सुब रंग महरून रंग लगी नमबर रहने वाला है। बात करेंगे अप करकरासी की। करकरासी में चंतरमा आज नौए स्थान में विराजित हैं। जिसके फ्रसुप आज आपकी जिम्मेदारियां बर सकती है। और आप इस बढ़ीवी जिम्मेदारी का नेरवा भी अच्छे धंग से कर पाएंगे। आज पास के लोग आपकी तारीब करते हुए दिखेंगे। मकान या काम करने के जगा के विश्य में बदलाव का मन आपका हो सकता है। आपका आज पूजा पाठ में मन लगेगा। वाहन या जमीन खेदने के योग भी बन सकते हैं। आज आप मानसिक सांती का अनभव करेंगे। जो जाता कला के छेतर से जुरे हुए हैं उनके लिए विदेश यात्रा के योग भी बन सकते हैं। व्यापार अधन की बात के तो व्यापार ये नोकरीम आपको आज फाइदा होगा। अगर कहीं आपने पने पैसे निवेस कर रखें तो फाइद्य आपको वहाँ से भी हो सकते हैं। विद्यार्थी की बात के तो विद्यार्थियों के लिए आज के अच्छा रहने वाल हैं। कुछ अध्यान करने का आवसर आपको प्राप्त होगा। जो विद्यार्थी इंजिनेरिंग के छेतरे से जुरे हुए हैं। उन्हीं ज्यादा मेहनत भी करना पर सकते हैं। स्वास्थ की बात करें। स्वास्थ समंद्धी कुछ विबारी या मौस्मी रोग होने की संभावना बन रही हैं। तो साब्धान रहें। अपने स्वास्त का ध्यान जोर रखें आज आपकी मानसिक सांती भी और रह सकती है किसी प्रकार के चिंता रह सकती है प्रेम समंध की बात करें प्रेम समंधों के लिए आज के अच्छा रहने वाला है जो जातक और विवाहित हैं उनके लिए विवाह के पस्ता हो या विवाह आपके योगाज बन सकते हैं। आज किंग चावल खाएंगे तब के खुझ ही और विगरे हुए काम आँज बन सकते हैं। सीथी बात कहेंगे तो आपको फाइदा होगा। नए कामकाज की प्लैनिंग हो सकते हैं। आज किन किसी दस्तावेज पर अगहस्ताक्षर करते हैं तो सोच समझकर ही करें पडिवार या फी पैसे जोरी भी पैसानिया आ सकती है मन में घबराट रह सकती है विवादों सबको बचना चाहिए व्यापार उधन की बातकेद व्यापार में उत्राचराव आ सकता है बन सकते हैं तो मेहनत में किसी परकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें स्वास्त की बात करें तो मानसिक सांती भंग हो सकती है किसी परकार की चिंटा रह सकती है ठकान और अला से भी बना रह सकता है तो अपने स्वास्त का ध्यान रखने की आवेश सकता है प्रेम समंध की बात करें तो जीवन साथी के साथ आपका दिन अच्छा बीतेगा जीवन साथी से सम्मान और प्यार की प्राप्ति होगी आपको आज के मूंकी दाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग पीला रंग लगी नम्मर आठ रहेगा बात करेंगे अब कन्यारासी की कन्यारासी में चंद्रमा साथमें स्थान में विराजित है जिसके प्रसुप आप अपने कारियों में आज वियस्त रहेंगे आज आप पर काम का लोड भी ज़्यादा रह सकता है अपने क्रोध पर लेकिना नियनतन रखें यह क्रोध जो है आपको आज हानी करा सकता है बेरोजगार जातकों को किसी मेत्र के सहयोग से नोक्री लग सकती है परिवार के किसी विशेश चिंता का समाधान संभव है सरकारी कारियों सापको सफलता मिलेगी व्यापार उधन की बातकर व्यापार में नई उजना बन सकती जिससे आपको फायदा होगा आज आप लेन देन में साबधानी बरते हैं निवे सगर करना भी है तो अनभवी लोगों की सलाह विचार से ही करें विद्यार्थी की बातकर विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में कम लगेगा कुछ विद्यार्थी आज अपने परिक्षा परिनाम से और सहमत भी रह सकते हैं स्वास्त की बातकर सांस से समदीत कुछ परिशानी रह सकती है तो अपने स्वास्त का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समंद की बात के तो आज जीवन साथी से अन्वन होने की संभावना बन रही है तो अपने आप पर नियंतर रखें समंद अच्छे बना के रखें आज के इंचांदी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सफेद रंग लखी नमबर रहने वाला दो बात केंगे तुलारासिकी तुलारासिम चंदर्मा छठे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आपके कोई राज सार्वजनिक हो सकते हैं तो सचेत रहें आज किसी पर अक्रामक होने के बजाए सांती से काम लें आपके दोस्तों का आज आपको भरपूर सहयोग प्राप्त होगा परिश्रम ज़्यादा करना पर सकता है आज वहां चलाते समय भी साधानी आपको बड़तनी चाहिए व्यापार और धन की बात करत आपकी आर्थिक इस्तिती सुद्रिड होगी बच्चों से जोरे मौमले में पोजिटिव रहेंगे तो आपको फायदा होगा व्यापार में आपकी स्थिती अच्छी बनी रहेगी विद्यार्थी की बात करत विद्यार्थियों को आज सफलता प्राप्त करने के लिए ज़्यादा महिनत करना परेगा जो विद्यार्थी कोवमर्स के फिल्ड के हैं उन्हें मेहनत से जदा फल की प्राप्ति भी हो सकती है स्वास्त की बात करें महिला जातकों को अपने स्वास्त के परती सचेत रहना होगा अपने जीवन साथी के स्वास्ति का भी आपको ध्यान रखना चाहिए प्रेम समंद की बात के तो आज अपने जीवन साथी को समय दे पाएंगे जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने का प्रोग्राम आपका बन सकता है और यह आपके प्रेम समंद के लिए अच्छा भी रहेगा आज के मसूर की दाल खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आज का सुब रंग भगवारंग लकी नमर चार रहेगा बात करेंगे विश्ची क्रासिकी विश्चिक रासीम चंदर्मा पाँचमे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आप घर तथा ओफिस दोनों के जिम्मेदारियां अच्छे से निवा पाएंगे आपका आत्म विश्वास भी बढ़ेगा आज आपका ज्यादातर समय आपके सुप चिंतों के साथ बी बढ़े निवेस करने से बिलकुल बचे हैं जू जातक नोकरी कर रहे हैं उनके लिए आजके अच्छा रहने वाला है नोकरी में पड़िवर्तन की संभावना बन सकती है उच्छे पत की प्राप्ति आपको हो सकती है आपके आयमें विवर्धी भी होगी विद्यार्थी की विद्यार्थियों के लिए आजके सामाने रहने वाला है महनत करने सफलता की प्राप्ति होगी स्वास्त की बात के पेट से समंधित किसी दिक्कत का सामना आपको करना पर सकता है आज मसाईदार खाने और बाहर के खाने से बचें से आपका स्वास्ति खराव हो सकता है प्र जिस से आपके काम वीगर सकते हैं महिला जातकों के लिए आज 19 का अच्छा आउसर भी बनेगा बात करेंगे व्यापार ओधन की तो आज के दिन आपके लिए सामाने रहने वाला निवेश करेंगे तो फायदे में रहेंगे पैतिक संपत्ति मिल लेकी योग भी बन रहे हैं महिला जातकों के आयमे विर्धी भी होगी विद्यार्थी की बात के जुरा तक मेडिकल के विद्यार्थी हैं उनके लिए आज का समय अच्छा रहने वाला है सफलता मिलेगी स्वास्त की बात के तो आज आपके सिर्व में थोदाद रह सकता है लेकिन कुल मिलाकर आपका स्व अपस्ते बढ़या रहेगा। प्रेम समंद की बात के तो आज जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने का प्रोग्राम आपका बन सकते हैं। और यहां आपके प्रेम समंद के लिए अच्छा भी रहेगा। आजके न तला हुँवा भोजन करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सुनरररंग लकी नमबर रहने वाला टीन बात करेंगे मकररासी की मकररासी मिचंदमा ती-सले स्थान में विराजित है जिसके प्रसुप आज आपके आत्मी स्वास में बढ़ोत्री हो सकती है आफिस के कुछ महत्पून कारिया आपको करने पर सकते हैं आज अगर आप अच्छी योजना बना कर करी महनत करेंगे तो आपको सफलता प्राप्त होगी धैरे रखें दिन भर आपका मन खुश रहेगा संतान के तरब से कुछ अच्छी खबर आपको मिल सकती है अगर आज किन कोई धार्मी कारी करेंगे तो उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी व्यापार अधन की बातके तो आई के स्रोतों में बढ़ोत्री होगी नोकरी में भी तरक्की हो सकती है लेकिन साथ ही आफिस में वाद व्याद की स्थिती भी उतपर न हो सकती है वस्तरों के खरीद में आपके पैसे खर्च हो सकते हैं कुल मिला करकर देखा जाए तो परिवार में खुसहाली का वातावरन भी बना रहेगा विद्यार्थी की बात के जो तक मेडिकल के विद्यार्थी है उनके लिए आज के अच्छा रहने वाला उनको सफलता मिलेगी स्वास्त की बात के स्वास्त के दिष्टी से आज किन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्त का ध्यान जोर रखें तले भुने और मसाईदार खनों से दूर रहें प्रेम समन्त की बात के तो अपने जीवन साथी की भावनाओं का ख्याल रखें, आज आपके जीवन साथी ज़्यादा भावुक हो सकते हैं, आज किन लोहे के बरतन में खाना पकाते हैं, खाना खाते हैं तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुबरंग पीला सकते हैं किसी फालतों के काम के कारण भी आपका समय बरबाद हो सकता है तो इस बात का ध्यान जोड़ रखें और अपना समय अपने कारी छेत में ही लगावें आज आपके लिए अनुकूल स्थिती बनी रहेगी आज आपने मन की करने के भी कोशिस कर सकते हैं व्यापार और ध खर्च आपके आय शदिक हो सकता है वुद्यार्यथि की बात कर विद्यार्थियों के लिए आजकिन मध्यम रहने वाला है मेहनत से कम आपको सफलता की प्रापती होगी फिर भी मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमीं बिलकुल न रखें स्वास्थ यारद की बात कर लोग से च प्रकार के चमकीले रंग लखी नमर छे रहेगा बात करें मीन नासी की मीन नासी मिचेद्रमा पर्थमस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप अगर आप नोकरी करते हैं तो आपको अपने से बड़े अधिकारियों का सहयोग प्राप्त होगा आज आप मधुरवानी बोल जो आपको हान ही पहुचा सकता हो व्यापार औ धन की बात करें तो आर्थिक दिरिष्टी से आज की आपके लिए अच्छा रहने वाला है आज नए व्यापार के लिए भी अच्छा दिन है व्यापार में लाव होगा आमदानी आपकी बढ़ेगी बचत भी आपकी आज और निंद्रा का त्याग कर इन दोनों पर विजय प्राप्त करें अपने पढ़ाई पर ध्यान लगावें स्वास्त की बात करें अपने स्वास्त का ध्यान रखें लेकिन अपने पिता के स्वास्त का ध्यान रखें आज उनके स्वास्त में थोड़ी उताराचराव आ सकती है आपका स्वास्त अलांके सामान ने रहेगा प्रेम समन्द की बात के पती पत्ने की बीच किसी प्रकार की गिलत फेहमी दूर हो सकती है दाम पत्ते जीवन आपका अच्छा रहेगा आज किन मसूर की डाल खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज़ का सुब रहेगा फिरोजी रंग लज़ी नंबर रहने वाला 3 तुम्छी ये तो थाज के 12 राशी का राशी फल अब जानेते हैं आज का सुब समय आज का सुब समय याने की गुलिक काल दिन के 12 बच का 19 मेट से लेकर दिन के 1 बच का 54 मेर तक रहने वाल है इस समय में को भी नया कारी आरम करेंगे उसमें आपको सफलताथ लगेगी आज का सुब समय याने की राहु काल रहने वाल है दिन के तीन बच कर 29 मिर्स लेकर, साम के 5 बच कर 3 मिर्ट तक, इस समय में को भी नया कारिये, आनम करने से बिलकुल बचे हैं, इसमें आपको और सफलताथ लग सकती है, दिशासुलाद उत्तर दिशा में, उत्तर दिशा में किसी भी खास प्रियोजन से यातारम ना करें, आपको नु